Hi everyone, आज के वीडियो में डिस्कस करेंगे heart attack के टाइम पे जो शुरू का एक घंटा रहता है उसको golden hour क्यों बोलते हैं और उसका क्या यूज हो सकता है। Heart attack में होता क्या है, जब भी हार्ट को जो ब्लड सप्लाई करती हैं उन artery में यदि कोई क्लॉट बन जाता है और ब्लड का थक्का जम जाता है तो हार्ट को प्रॉपर ब्लड सप्लाई नहीं मिलती है, ऑक्सीजन नहीं मिलती है, जिसके कारण heart attack के सिम्टम्स चालू हो जाते हैं। तो शुरू का जो एक घंटा रहता है heart attack के बाद में उसको golden hour बोलते हैं, क्योंकि शुरू के एक घंटे के दौरान जो पेशेंट्स है उसके रिलेटिव्स हैं और डॉक्टर्स मिल के जो ट्रीटमेंट करते हैं उसका short term पे और long term पे रिजल्ट देखने को मिलता है और हार्ट का जो damage होता है वो irreversible damge नहीं होता है, यानी हार्ट की कंप्लीट recovery होने के चांसेस रहते हैं। Heart attack के टाइम पे यदि पेशेंट doctor के पास पहुंच जाता है और शुरू के दो से चार घंटे में ही यदि जो artery बंद हुई है उसको खोल दिया जाता है, ब्लड सप्लाई चालू कर दी जाती है, तो कंप्लीट recovery हो जाती है। और यदि चार से छः घंटे के दौरान भी यदि artery को खोल दिया जाता है तो हार्ट मसल्स में जो damage होता है वो ज़्यादा नहीं रहता। लेकिन यदि लगभग बारह घंटे का टाइम निकल जाता है तो हार्ट की जो मसल्स रहती हैं वो इरिवर्सिबली damge हो जाती हैं। इसका मतलब ये है कि यदि उसके बाद में हार्ट का ट्रीटमेंट भी करते हैं, जो artery बंद है उसको खोल भी देते हैं, तो उतना अच्छा रिजल्ट नहीं मिलता जितना शुरू के हावर्स में मिल सकता था। हार्ट मसल्स बहुत सेंसिटिव रहती हैं और उनको यदि ऑक्सीजन और ब्लड सप्लाई नहीं मिलती है तो वो 80 से 90 मिनट के अंदर ही damage होने लग जाते हैं और लगभग छः घंटे के अंदर उनमें irreversible damge हो जाता है। इसलिए heart attack के टाइम पे जैसे ही सिम्टम्स हो उनको पहचानना बहुत ज़रूरी है, उनको इग्नोर नहीं करना है और जल्दी से जल्दी हॉस्पिटल पहुंच के प्रॉपर ट्रीटमेंट लेना है ताकि हार्ट की जो मसल्स हैं उसका permanent damge होने से बचाया जा सकता है। Heart attack से जो मोस्ट ऑफ death होती हैं वो शुरू के एक घंटे में ही ज़्यादा होती हैं, क्योंकि उस दौरान एक तो हार्ट की जो मसल्स है वो damage हो जाती हैं और दूसरा जो हार्ट की rhythm होती है वो एबनॉर्मल हो जाती है। उसमें जैसे ventricular tachycardia, ventricular fibrillation रहते हैं, उन कंडीशन में हार्ट बहुत तेज़ी से कॉन्ट्रैक्ट करता है और वो कॉन्ट्रैक्ट इतना अफेक्टिव नहीं हो पाता जिससे शरीर को पूरे ब्लड सप्लाई प्रॉपर नहीं हो पाती है और पेशेंट कोलेप्स हो जाता है, कार्डियक अरेस्ट में चला जाता है। कई बार पेशेंट को जैसे हल्के सिम्टम रहते हैं, जैसे बर्निंग सेंसेशन रहता है, नोजिया वोमिटिंग रहता है, पेशेंट उनको इग्नोर कर देता है या कुछ गैस या एसिडिटी की टेबलेट ले लेता है, थोड़ा रिलीफ मिल जाता है, लेकिन उसके थोड़ी देर बाद में दोबारा सिम्टम होने लग जाते हैं। तो ऐसी कंडीशन में उन सिम्टम को इग्नोर नहीं करना है, उनको रिलेटिव को बताना है और अपने आसपास जो भी हॉस्पिटल है वहाँ जाके ईसीजी करवाना है, उसको टेस्ट करवाना है ताकि heart attack का जल्दी पता चल जाए।
उससे फ़ायदा ये होगा कि हार्ट में जो permanent damge है उसको होने से बचाया जा सकता है। Heart attack के सिम्टम को पहचाने कैसे? जब भी heart attack होता है पेशेंट को चेस्ट पेन सबसे कॉमन रहता है, लेकिन कई बार जैसे जो पेशेंट डायबिटिक रहते हैं या फीमेल्स रहती हैं, ओल्डर पेशेंट रहते हैं, उनको चेस्ट पेन हल्का होता है या नहीं भी होता है। उसको जैसे दूसरे सिम्टम रहेंगे, जैसे सांस लेने में दिक्कत रहेगी, घबराहट रहेगी, बेचैनी रहेगा, बहुत सारा पसीना आएगा और उसके जैसे जा में, नेक में, शोल्डर में, हाथ में इधर पेन रहेगा। तो जब भी ऐसे सिम्टम हो उनको इग्नोर नहीं करना है, अपने रिलेटिव को या आसपास जो भी हो उनको कॉल करना है, हॉस्पिटल में कॉल करना है, जल्दी से जल्दी हॉस्पिटल पहुंचना है ताकि प्रॉपर ट्रीटमेंट हो सके। कई बार सिम्टम इतने सीवियर रहते हैं कि पेशेंट सडनली कोलैप्स हो जाता है, तो ऐसी कंडीशन में उसके आसपास जो भी है वो घबराए नहीं और पेशेंट को देखें उसकी सांस चल रही है नहीं, उसकी पल्स देखें, उसके नाक के पास आप अंगुली रख के देखें सांस चल रही है नहीं चल रही है। यदि सांस और पल्स दोनों ही नहीं चल रही है तो आप उसको सीपीआर दें, यानी चेस्ट कंप्रेशन दें, जिससे क्या कई बार पेशेंट रिवाइव हो जाता है और उसको बचाया जा सकता है। और ऐसी कंडीशन में यदि आप वेट करते हैं कि कोई doctor आएगा, कोई नर्सिंग स्टाफ आएगा, वो आके कुछ करेगा, तो इससे पेशेंट को नुकसान हो जाता है, क्योंकि हर एक मिनट पे टेन परसेंट पेशेंट के सर्वाइव के चांसेस कम हो जाते हैं। तो यदि आप वेट करते करते पाँच मिनट भी निकाल दी तो फिफ्टी परसेंट पेशेंट के चांस चले जाते हैं कि वो अब ज़िंदा हो गएगा। इसलिए जब भी आप देखें कि पेशेंट सडनली कोलैप्स हो गया है, आप उसको सीपीआर दें और उसको रिवाइव कर सकते हैं। Heart attack का पेशेंट जब भी हॉस्पिटल पहुंचता है तो उसको फटाफट ईसीजी मॉनिटर अटैच किया जाता है ताकि उसकी रिदम को मॉनिटर कर सकें, और जैसे ही उसको वीटी या ventricular fibrillation होता है तो फटाफट उसको रिवर्ट कर, करा जा सकता है। रिवर्ट करने के लिए या तो उसको डीसी शॉक देते हैं या फिर कुछ मेडिकल ट्रीटमेंट करके भी रिवर्ट कर सकते हैं। जो golden hour है heart attack का, उसका यही मतलब है कि शुरू के एक घंटे में आप अपने सिम्टम्स को पहचानें और प्रॉपर ट्रीटमेंट लें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा आपकी हार्ट की मसल्स को damage होने से बचाया जा सके। उससे फ़ायदा ये होगा कि आपको short term और long term में जो हार्ट में कॉम्प्लिकेशन हो सकते थे उससे बचाया जा सकता है। यदि आप जल्दी ट्रीटमेंट लेते हैं तो आपके हार्ट की मसल damage होने से बचा बच सकती है, उससे कि आपकी हार्ट की पंपिंग नॉर्मल रहेगी, आगे चल के आपको हार्ट फेल्यूर नहीं होएगा, आपके जो सडन death होने के चांसेज हैं वो भी कम हो जाएंगे। इसलिए golden hour का प्रॉपर यूटिलाइज करें और heart attack के सिम्टम को कभी इग्नोर न करें और उनको प्रॉपर ट्रीटमेंट लें। Thank.